अस्सलाम वालेकुम, welcome back to unique recipes. आप सब कैसे हो? आज हम बना रहे पक्का वाला fanas का इवनिंग स्नैक्स बना रहे, एक bonda बना रहे fanas से। इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए, कैसे बनाने का तरीका आगे का मैं आपको बताएगा। Fanas का bonda बनाने के लिए हमने इधर तकरीबन डेढ़ सौ ग्राम पक्का वाला fanas लिया, उसका बीज निकाल के ऐसे लिया हमने इसको। इसको अभी हमने मिक्सी में थोड़ा सा हल्दी डाल के पीस के निकालेगा। एकदम पेस्ट नहीं बनाएगा, थोड़ा दरदरा कैसे पीस के निकालेगा। Fanas एकदम पक्का वाला भी नहीं है, एकदम कच्चा वाला भी नहीं, एक मीडियम साइज़ का fanas है। ये हमने गुड़ लिया इधर, तकरीबन पचास ग्राम गुड़ लिया हमने। इसको अभी हमने दो टेबल स्पून पानी में इसको पतला करेगा। इसको ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखने का, ज़्यादा पतला भी नहीं रखने का, मीडियम लेवल में रखने का। ये आपको जितना मीठा चाहिए वो हिसाब से आप गुड़ लेने का। Fanas भी मीठा है, हमको ये इतना ही पतला चाहिए। हमने इधर कढ़ाई रखा, कढ़ाई में अभी हम जो बनाया सिरप छान के इसमें डाल दिया। अभी इसमें हम, अभी इसका अंदर हम कच्चा नारियल घिसा हुआ आधा कप इसमें ऐड किया। अभी इसको अच्छा से मिलाएगा इसमें। अगर आप में से कोई भी मेरा चैनल पे पहले बार आया, मेरा वीडियो पहले बार देख रहे, please don't forget subscribe my channel, don't forget press the bell icon, like and share and comment please. अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया, फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करने के लिए भूलना नहीं। नारियल और गुड़ अच्छा से मिलाने के बाद इसमें अभी हमने जो पेस्ट बना के रखा fanas इसमें ऐड किया। इसको भी अच्छा से मिलाएगा इसमें। अभी इसको अच्छा से मिलाने का, इसको ज़्यादा ड्राई नहीं करने का हमको, ना ज़्यादा ड्राई ना ज़्यादा लूज, एक मीडियम लेवल में रखने का। अभी इसमें हम पचास ग्राम चने का दाल, चने का दाल बॉयल करके इसमें हमने ऐड किया। चने का दाल अच्छा से मिलाने के बाद इसको अच्छा से थोड़ा मैश करके लाएगा, ऐसे एकदम अच्छा से मैश करके लाएगा। चने का दाल ऑप्शनल है, चने का दाल डालेगा तो अच्छा टेस्ट लगेगा, इसके लिए हमने चने का दाल इसमें ऐड किया। अभी इस, इसमें हमको चाहिए पोहा चाहिए। हमने तीन टेबल स्पून पोहा भून के रखा, वो इसमें ऐड किया। अभी इसको भी अभी अच्छा से मिलाना है इसमें। अभी इसमें हाफ टी स्पून इलायची का पाउडर हम ऐड किया, इसको भी अच्छा से मिलाने का। मीठा बैलेंस करने के लिए पिंच ऑफ नमक भी हम इसमें ऐड किया, इसको भी अच्छा से मिलाने का।
अभी हम इसमें एक टेबल स्पून घी ऐड किया। इसको भी अच्छा से मिलाने के उसको। हमने इसमें गाँव का गुड़ यूज़ किया, इसके लिए काला कलर आया। अभी बोंडे के लिए जो बैटर हमने बनाया वो तैयार हो गया। अभी इसमें हमको थोड़ा ड्राई फ्रूट ऐड करने का। अभी फ्लेम बंद करके हमने इसमें सब ड्राई फ्रूट फ्राई करके रखा था वो इसमें ऐड किया। अभी इसको अच्छा से मिलाएगा। अभी ये ठंडा होने के बाद इसको बॉल बना के फ्राई करने शुरू करेगा। अभी ये ठंडा करने के लिए रखेगा अच्छा से मिक्स करके। अगर आप में से कोई भी मेरा चैनल पे पहले बार आया, मेरे वीडियो पहले बार देख रहे, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया please don't forget subscribe my channel, don't forget press the bell icon, like and share and comment please. अगर आपको पसंद आया फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करने के लिए भूलना नहीं। अभी हमने जो बैटर बनाया ठंडा करने के लिए एक बाउल में शिफ्ट किया। इसके बाद इसको हमने ठंडा होने के बाद इसको बॉल बनाया। अभी इसको फ्राई करने के लिए रखेगा। फ्राई करने के लिए हमको चाहिए, हमने लिया इधर दो से तीन टेबल स्पून चावल का आटा लिया। इसमें हमने ऐड किया थोड़ा ब्लैक तिल और थोड़ा नमक। अभी इसमें पानी ऐड करके इसको अच्छा से मिक्स करके पेस्ट बनाएगा। अभी ये हमने इतना गाढ़ा बैटर बनाया, इसे पतला नहीं चाहिए, इतना चाहिए हमको। अभी हमने कढ़ाई रखा फ्राई करने के लिए। कढ़ाई गर्म हो गया, इसमें डीप फ्राई के लिए हमने तेल ऐड किया। अभी तेल गर्म हो गया, हमने फ्राई करने शुरू किया। बैटर में डिप करके फ्राई करने शुरू किया। ये थोड़ा सा लाल होने तक इसको पकाने का, लो टू मीडियम फ्लेम में रख के पकाने का, हाई फ्लेम में नहीं रखने का, एकदम जल जाएगा। आप भी बना के देखने का, ज़रूर कमेंट बॉक्स में आपको बताने का आपको कैसा लगा ये डिश। बहुत tasty है और इजी भी है। इसको अल्टी पल्टी करके फ्राई करने का। अभी माशाअल्लाह से ये तैयार हो गया। अभी हम इसको निकालेगा। अभी अभी माशाअल्लाह से हमारा fanas का bonda तैयार हो गया, jackfruit bonda तैयार हो गया। आप भी ज़रूर बना के देखने का, कमेंट बॉक्स में हमको बताने का आपको कैसा लगा ये डिश। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया please don't forget subscribe my channel, don't forget press the bell icon, like and share and comment please. Family and friends में शेयर करने के लिए भूलना नहीं। ये बहुत tasty भी है, इजी भी है। ये बाहर से क्रिस्पी है लेकिन अंदर से एकदम सॉफ्ट है। खाने में बहुत tasty है, ज़रूर आप बना के देखने का। सी यू सून इंशाअल्लाह विद न्यू रेसिपी। अल्लाह हाफिज़।